यही मेन हिस्ट्री है नालंदा का। इंटरनेट पे आप यही देखिएगा, जिसका नाम है सारिपुत्र स्तूपा, जो भगवान बुद्ध का प्रधान शिष्य थे, उन्हीं के नाम पे स्तूप बना था।
हाँ हाँ।
भारतवर्ष में जितना भी स्तूप बनाया गया है सम्राट अशोक के द्वारा, लुम्बिनी, वैशाली, कुशीनगर, श्रावस्ती, सारनाथ, नालंदा। ये चेयर उस टाइम 1600 साल पुराना यूनिवर्सिटी में ऐसा चलता था और स्टोन का चेयर होता था, बाद में मेटल भी मिला और भगवान बुद्ध के अनेक मुद्रा में मिला। अब हम लोग चलें क्लासरूम, इको सिस्टम लगा हुआ था। यदि स्टूडेंट बीमार हैं, क्लासरूम में नहीं पहुंचे तो उनका रूम तक आवाज आता था। दूसरा राजा हर्षवर्धन के टाइम। हाँ, Ved Prakash आपका नाम है, मैं याद कर लिया हूँ। जब कोई आपका नाम बोल देंगे तो उसमें डिस्काउंट क्या, वो जो कहेंगे उन्हीं के अनुसार चला जाएगा।
Nalanda University का नाम तो सुने होंगे, सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी में से एक, भारत की पुरानी यूनिवर्सिटी। अब वो यूनिवर्सिटी रही नहीं, लेकिन भग्नावशेष अभी भी है। नालंदा में हम हैं और एक Guide हमारे साथ हैं। क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम प्रवीण कुमार है।
प्रवीण कुमार। यही घुमाएंगे आपको अभी कि Nalanda Vishwavidyalaya का जो खंडहर है वो कैसा और क्या-क्या कहानियाँ उससे जुड़ी हुई है, वो सब कुछ ये भी आपको हम लोग के साथ शेयर करेंगे। चलिए, लॉकडाउन में लोग ग- कम आते जाते रहे इसमें।
हाँ, लॉकडाउन में तो बहुत कम, नहीं, नहीं के बराबर एक तरह से।
अच्छा, इधर फिर शुरू हुआ है।
हाँ, इधर फिर शुरू हुआ है, लेकिन अभी भी फॉरेनर लोग, अ, अभी फ्लाइट नहीं भी खुला है, इसलिए फॉरेनर का यहाँ भीड़ नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
इंडियन टूरिस्ट ही आते हैं और जाते हैं अभी।
लॉकडाउन की वजह से।
हाँ, लॉकडाउन।
लॉकडाउन नहीं था तब?
और लॉकडाउन नहीं था तो यहाँ तो ढेर सारे फॉरेनर टूरिस्ट आते थे और इंडियन टूरिस्ट भी आते थे।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
इससे तो काफ़ी प्रभाव पड़ा है।
अच्छा अच्छा। और एक नया यूनिवर्सिटी नालंदा के नाम से बन गया है।
हाँ हाँ, वो राजगीर में आपका बना है।
हाँ हाँ।
राजगीर के छबीलापुर रोड है, वहीं पे बन के तैयार हो गया है Nalanda University.
हाँ हाँ। हाँ हाँ। अच्छा।
फिर से विश्व गुरु बनाना स्टार्ट कर देंगे नालंदा हाँ, नालंदा फिर से विश्व गुरु पूरे विश्व को बनाना स्टार्ट कर देंगे।
हम्म। बिहार को। नालंदा बने। हाँ।
पहले जिसे प्राचीन Nalanda Vishwavidyalaya में विश्व गुरु बनाया जाता था, उसी तरह से न्यू Nalanda University में भी ये व्यवस्था रखा गया है।
हम्म हम्म। नया वाला जो यूनिवर्सिटी बन रहा है उसमें भी ऐसी व्यवस्था हो।
हाँ, जो न, हाँ, ये व्यवस्था रखा गया है।
हाँ।
ये तो काफ़ी ज़्यादा व्यवस्था में था, लेकिन जो नया वाला बन रहा है इसी के तर्ज पे बन रहा है।
हम्म हम्म। हम्म।
और इतना अच्छा तो व्यवस्था तो नहीं, लेकिन लेकिन होगा, विश्व गुरु बनाकर भेजेंगे।
हम्म। होगा,
पहले तो यहाँ 108 सब्जेक्ट का पढ़ाई होता था।
हाँ, ये बताइए कौन कौन विषय की पढ़ाई यहाँ?
Astronomy, metaphysics, philosophy, medicine, logic, grammar, Pali. Pass होने के बाद चॉइस पूछता था।
हम्म।
यहाँ का जो वेरी स्कॉलर द्वारपाल होते थे, चॉइस पूछते थे कि आप कौन सा सब्जेक्ट पढ़ने आए हैं।
हम्म
यदि मेडिसिन बोल दिए तो मेडिसिन का डिपार्टमेंट में जाना होगा। आप लोग जैसे बोल दिए मैं फिलोसफी बोला तो फिलोसफी में जाना होगा।
हम्म हम्म।
थ्री इयर्स का कोर्स होता था, तीन साल का। पास होने के बाद एक सर्टिफिकेट मिलता था जो पूरे विश्व में वैलिड होता था।
हम्म हम्म।
उस सर्टिफिकेट का नाम था विश्व गुरु सारिपुत्रा 108 Nalanda Vishwavidyalaya.
हाँ।
इस तरह से पूरे विश्व में वैलिड होता था।
अच्छा।
यहाँ से विश्व गुरु बनाकर भेजा जाता था।
और अभी हम लोग Nalanda Vishwavidyalaya देखने के लिए आए हैं।
हाँ।
तो Nalanda Vishwavidyalaya को तीन राजाओं ने मिलकर बनाए थे मुख्यतः।
हाँ, हाँ, बताइए।
पहला राजा कुमारगुप्त थे जो मगध का राजा, मगध यही है, मगध की राजधानी राजगीरा था जो पंद्रह किलोमीटर की दूरी पे पड़ता है।
हाँ।
मगध बहुत बड़ा साम्राज्य था, बंगाल, उड़ीसा, झारखंड, बिहार सब मगध में पड़ता था। उसका राजा कुमारगुप्त ने Nalanda Vishwavidyalaya की स्थापना 500 एडी में किए थे, पाँचवीं सदी में। अभी हम लोग इक्कीसवीं सदी में चल रहे हैं, तो ये सोलह सौ साल का डिफरेंस है।
हाँ, हाँ।
ये सोलह सौ साल पुराने स्थल पे हम लोग आए हुए हैं।
1600 साल पहले।
जी हाँ, यहीं पे। सेकेंड थे हर्षवर्धन राजा जो कनौज का राजा थे। कनौज आपका यूपी स्टेट में पड़ता है, जो सेवन हंड्रेड एडी में आए सातवीं शताब्दी में, और सेकेंड फ्लोर का निर्माण किया दूसरा तल्ला का।
हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा।
और थर्ड थे देवपाल राजा जो बंगाल का राजा थे, जो नाइन हंड्रेड एडी में आए नौवीं शताब्दी में और थर्ड फ्लोर का निर्माण किया। यूनिवर्सिटी तीन राजाओं के द्वारा बना हुआ, Gupta dynasty, Harsha dynasty, Pala dynasty. Three time में बिल्ट हुआ, लेकिन यहाँ का लाइब्रेरी पुस्तकालय नाइन्थ फ्लोर का था, नौ तल्ला का।
हाँ।
हाँ, यहाँ का लाइब्रेरी का तीन नाम दिया गया था, रत्नादधि, रत्नी सागर, रत्न रंजक। अलाउद्दीन Bakhtiyar Khilji जो बारह सौ बारह ईस्वी में जब Nalanda University में इन Nalanda University में बर्निंग करवाया तो यहाँ का लाइब्रेरी सिक्स मंथ तक रेगुलर बर्निंग होते रह गया, छः महीना लगातार जलते रह गया।
हाँ। 6 महीने तक।
छः महीना क्यों जला? क्योंकि सोलह सौ साल पहले कागज़ का आविष्कार नहीं हुआ था।
अच्छा।
उस टाइम कॉपर लेटर था, ताम्रपत्र थे और उसके अंदर भोजपत्र थे।
हाँ, हाँ। हाँ।
तो कॉपर के वजह से स्लोली स्लोली सिक्स मंथ तक ये बर्निंग होते रह गया। यदि कागज़ होता तो ये छः दिन में भी खत्म हो सकता था।
जल
उसके बाद तोड़ फोड़ किया, उसके बाद मिट्टी का पहाड़ आ गया, मिट्टी हटाकर इसको निकाला गया है। इंग्लिश जाति के यानी ब्रिटिश लॉर्ड कनिंघम ने Nalanda Vishwavidyalaya का खोज उन्नीस सौ पंद्रह से उन्नीस सौ सैंतीस तक किए थे। बाईस साल में एक वर्ग किलोमीटर का खुदाई हुआ, बाकी जमीन खाली है। उनको एक प्रमाण मिला था, वे प्रमाण चाइनीज ट्रेवलर ह्वेन सांग का था। ह्वेन सांग यहाँ का स्टूडेंट एंड टीचर थे, वेरी स्कॉलर थे। उस डायरी का नाम था सी यू की। वे डायरी के माध्यम से पता चला कि Nalanda Vishwavidyalaya में दस हज़ार विद्यार्थी और पंद्रह सौ शिक्षक थे। सात माइल लंबा और तीन माइल चौड़ा था, क्योंकि प्राचीन काल में किलोमीटर नहीं होता था। हम लोग निकाले हैं कि आप लोग तुरंत समझ आइए, दस किलोमीटर लंबा और पाँच किलोमीटर चौड़ा के एरिया में फैला हुआ था यूनिवर्सिटी। यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए मुख्यतः चार गेट होते थे। चारों गेट के आगे द्वारपाल, द्वार पंडित खड़े होते थे। जो भी देश विदेश से आते थे उनसे टेस्ट होता था, एंट्रेंस टेस्ट। लैंग्वेज पाली था, जो पाली जानते थे उनका एडमिशन होता था, अन्यथा नहीं। दस क्वेश्चन होता था, तीन बता दिए, यूनिवर्सिटी में एडमिशन प्राप्त होते थे और हाँ एडमिशन प्राप्त हो जाता था।
हाँ, 10 में 3 ही बता
एडमिशन मिलते ही यूनिवर्सिटी फ्री सर्विस देता था, रहना सहना, खाना पीना, पुस्तक आदि आदि टोटल फ्री था। और 200 विलेज का रेवेन्यू कलेक्टेड करता था राजा, दो सौ गांव का टैक्स लेता था, मालगुजारी, उसी से दस हज़ार छात्र पंद्रह सौ टीचर का मेंटेन चला।
अब हम लोग जो ये देख रहे हैं प्लेटफॉर्म, चारों तरफ ऐसा वाला, ये सब मेडिटेशन है, ध्यान करने का।
हाँ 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 हाँ
ध्यान करने से ज्ञान की प्राप्ति होता था। ये मेनली बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटी था। पास होने के बाद बुद्धिस्ट बनना पड़ता था, माथा मुंडन होता था, ऑरेंज कलर का चीवर होता था, यानी मॉन्क बौद्ध भिक्षु बना दिया जाता था। Nalanda Vishwavidyalaya का खुदाई हुआ तो दो भाग में मिला आपका। एक भाग जो बिल्डिंग बाई बिल्डिंग देख रहे हैं, दस हज़ार छात्रों का पढ़ना लिखना रहना ये लाइन में होता था। सेकेंड लाइन था बुद्धा टेम्पल, दस हज़ार छात्रों का पूजा और ध्यान करना। दो लाइन में यूनिवर्सिटी चला। ये लंबा वाला जो देख रहे हैं, ये, ये, यही मेन हिस्ट्री है नालंदा का।
हाँ वो अब दिखाइए।
इंटरनेट पे आप यही देखिएगा, जिसका नाम है सारिपुत्र स्तूपा, जो भगवान बुद्ध का प्रधान शिष्य थे, उन्हीं के नाम पे स्तूप बना था।
हाँ हाँ।
बड़ा मंदिर को स्तूप बोलता था पाली लैंग्वेज में, छोटा छोटा मंदिर को चैत्याज बोलता था, चैत्याज। सारिपुत्र का बर्थ भी यहीं हुआ और डाइड भी हुआ, जन्म भी हुआ और महापरिनिर्वाण मृत्यु भी हुआ।
अच्छा। मृत्यु
भगवान बुद्ध इस रास्ते से कब जा रहे थे? सिक्स हंड्रेड बीसी में, यानी छब्बीस सौ साल पहले। ये सब एरिया में कुछ नहीं बना हुआ था, जंगल था। बुद्धा के आने के एक हज़ार साल के बाद आपका यूनिवर्सिटी बना है।
हाँ।
ईसा के पूर्व और ईसा का बाद का हिस्ट्री है। नालंदा मैंगो गार्डन से फेमस था, आम का बगान से।
हाँ। अच्छा।
उस टाइम पावारिका के नाम से जाना जाता था। और राजगीर बैम्बो गार्डन जो बांस का बगान से फेमस था। अभी भी जाइएगा तो हॉट स्प्रिंग के बगल में बेनू वन है, वो बांस का बगान वहाँ है। बोध गया में भगवान बुद्ध ने ज्ञान की प्राप्ति किए थे, बोधि ट्री के नीचे, बोधि वृक्ष के नीचे। राजगीर में तप किए थे। राजगिरा पहाड़ियों से घिरा हुआ है। सबसे बड़ी पहाड़ी गिद्धकूट की पहाड़ी है, जहाँ भगवान बुद्ध तप किए थे, आराम किए थे। एक स्लीपिंग बुद्धा भी देखिएगा। इस रास्ते से होते हुए कहाँ जा रहे थे? सारनाथ, जो आपका बनारस में स्थित है। सारनाथ में धर्मचक्र परिवर्तन का सर्वप्रथम उपदेश दिए थे भगवान बुद्ध ने। वहाँ सभी शिष्यों को बुलाए कि मेरे जितने भी शिष्य बने हैं सभी पहुँचे। चौरासी हजार शिष्य पहुँचे वहाँ। सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट सारिपुत्र निकले, इन्हें बौद्ध धर्म सेनापति बना दिया गया।
इसमें जो रहते
जी हाँ, भगवान बुद्ध के बाद यहाँ किसी का पूजा होता है तो सारिपुत्र का। इसकी पूजा कौन करता है? बुद्धिस्ट लोग। Thailand, China, Korea, Japanese, Burmese, वियतनामी, श्रीलंका। बुद्धा के बाद इनकी पूजा करता है तो पूजा सफल हो जाता है। इसीलिए पूरे विश्व आपके यहाँ आते हैं। तीन राजा के द्वारा मैं बार बार बता रहा था ना, हाँ ये सीढ़ी था।
ये सीढ़ी था ना?
तीन राजा के द्वारा बता रहे थे, कुमार गुप्त, हर्षवर्धन और देवपाल यूनिवर्सिटी को बनाए हैं, लेकिन ये स्तूप अलग राजा बनाए हैं। जो आप लोग हिस्ट्री में पढ़े होंगे कि भारतवर्ष में जितना भी स्तूप बनाया गया है सम्राट अशोक के द्वारा, लुम्बिनी, वैशाली, कुशीनगर, श्रावस्ती, सारनाथ, नालंदा, जितना भी स्तूप देखिए सम्राट अशोक बनाया। अशोक का टाइम थ्री हंड्रेड बीसी था। पहले स्तूप बना, उसके बाद यूनिवर्सिटी बना। किसी भी स्तूप के नीचे होलो होता है, भाका। स्तूप मीन्स होता है अस्थि, जिसके नाम से स्तूप बना उसकी अस्थि रखा जाता है। यहाँ सारिपुत्र के नाम से बना, सारिपुत्र की अस्थि मिली, बुद्धा स्टैचू मिला। तो जितने भी स्तूप बनाने वाले थे अशोक थे। इसके ऊपर एक बुद्धा टेम्पल था जो इसकी राजधानी राजगिरा तक दिखाई देता था, बाहर से लोग नतमस्तक कर लेते थे। तो यही नालंदा का मेन हिस्ट्री था।
ये जो राउंड वाला देख रहे हैं, स्क्वायर वाला मेडिटेशन बता रहे थे ध्यान करने का, ये राउंड वाला गोल वाला है समाधि। टीचर या स्टूडेंट के नहीं का नेचुरल डेथ हो गया तो जला कर ऐसे राख को धर देता था। इंडियन का एक भी नहीं है, विदेशी लोगों का। चाइना से आने में सालों लगता था, नाव के किनारे से आते थे पहाड़ होते हुए। जब उनके परिजन आते थे तो यहाँ का कुलपति पंडित शीलभद्र थे, आर्यभट्ट भी रहे, नागार्जुना भी रहे। उनके हाथों में राख को देते थे, अपना स्वदेश ले जाके अपनी तरह से क्रियाक्रम करते थे। वो सब छोटा छोटा मंदिर का रूम है जो स्टैचू मिला, मूर्तियाँ मिला।
वहाँ चलिएगा वहाँ।
जी हाँ, मूर्तियाँ मिला, म्यूजियम में रखा गया। ये लाइन दस हज़ार छात्रों का पूजा ध्यान, वो पढ़ना लिखना रहना। बाकी एरिया खुदाई होना बाकी है। दस किलोमीटर लंबा और पाँच किलोमीटर चौड़ा बता रहे थे ना। देखिए मिट्टी का पहाड़, चार किलोमीटर इधर एरिया है आपका, इधर मेडिटेशन और आपका टेंपल मिलेगा। उधर देखिए मिट्टी, मिट्टी का पहाड़ तीन किलोमीटर उधर है, उधर हॉस्टल रूम मिलेगा जो अभी मैं दिखाऊंगा, क्लासरूम, बीच में कुआं मिलेगा। और आगे का एरिया है, अभी एक वर्ग किलोमीटर में मात्र खोज हुआ है।
अभी बाकी है खोज।
हाँ, लॉर्ड कनिंघम उन्नीस सौ पंद्रह से सैंतीस तक खोज किए, उसके बाद नहीं हुआ, फिर एक बार हुआ, फिर रुक गया।
अच्छा, ये खोज कब हुई इसकी खोज?
हाँ, इसकी खोज उन्नीस सौ पंद्रह से उन्नीस सौ सैंतीस तक हुआ था मेनली।
उससे पहले एकदम कवर था।
हाँ, कवर्ड था, मिट्टी का, मिट्टी से कवर्ड था। बाईस साल में एक बार किलोमीटर का खुदाई हुआ है, फिर नई खुदाई स्टार्ट हुआ है तीन साल पहले आपका जो।
हाँ, कुछ मिल रहा वहाँ?
हाँ, मोदी जी के टाइम में तो स्टार्ट हुआ और ये फिर यूनेस्को की टीम में आ गया, यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज ये विश्व धरोहर में शामिल हो गया पंद्रह जुलाई दो हज़ार सोलह को। अब यूनेस्को वाले फंडिंग करते हैं और इसको जो है इस तरह से खोज करके निकाल रहे हैं।
अच्छा,
हाँ, ये सब सब मंदिर का है रूम, जो स्टैचू आपका मिला यहाँ पे भी रखा गया है। देखिए बड़े बड़े स्टैचू आपका म्यूजियम में।
सब बहुत गौतम बुद्ध।
हाँ, सब बाकी स्टैचू म्यूजियम में आपका रखा गया है। तो ये लाइन पूजा ध्यान का ही था। गोल वाला तो बता ही दिए, विदेशी लोग भोटी व स्तूपा बोलते हैं, हम लोग समाधि से समझते हैं। और ये सब स्टैचू मूर्तियाँ जो देख रहे हैं, यही सब मंदिर का रूम से मिला है जो यहाँ रखा गया है। बड़े बड़े स्टैचू आपका म्यूजियम में ले गया है। ये जो चेयर देख रहे हैं, कुर्सियाँ हॉस्टल तरफ, जी हाँ, वो चेयर देख रहे हैं ना स्टोन का।
अच्छा, वो कुर्सी है,
हाँ देखिए हॉस्टल तरफ टूटा फूटा हुआ मिला था, एएसआई ने बचा के रखे हुए हैं, जो आपका लेक्चर स्टेज पे यूज होता था।
कुर्सी कुर्सी दिख
हाँ, जहाँ से गुरु गुरु लोग बोलते थे। अब भगवान बुद्ध के अनेक मुद्रा में है, भूमि स्पर्श मुद्रा, अभय मुद्रा, वरण मुद्रा, सारे मुद्राओं में यहाँ का चेयर होता था।
वहाँ जाके
एक कुर्सी तो हॉस्टल तरफ टूटा फूटा हुआ मिला था, एस ए एस I ने, आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने इसे बचा के रखे हुए हैं कि चेयर उस टाइम सोलह सौ साल पुराना यूनिवर्सिटी में ऐसा चलता था और स्टोन का चेयर होता था, बाद में मेटल भी मिला और भगवान बुद्ध के अनेक मुद्रा में मिला, भूमि स्पर्श मुद्रा, अभय मुद्रा, वरण मुद्रा, सारे मुद्राओं में यहाँ का जो है मिले हैं।
हम्म
तो ये लेक्चर स्टेज पे ही होता था जहाँ से गुरु लोग बोलते थे।
हम्म
तीन राजा ने हॉस्टल को भी बनाया था, तीन राजा मंदिर को भी बनाया है। पहला राजा कुमारगुप्त, दूसरा हर्षवर्धन, इसके ऊपर पाला बनाए, तो पाला बनाए।
नहीं देखो कहाँ, थोड़ा फिर से बोलिए।
हाँ, फर्स्ट कुमार गुप्त बनाए, सेकेंड हर्षवर्धन बनाए, इसके ऊपर पाला बनाए, यानी कि तीन बार में मंदिर बना और तीन बार में हॉस्टल बना।
हम्म।
और जो मंदिर का रूम से स्टैचू मिला है, जो देखिए यहाँ पे रखा गया है, बड़े बड़े स्टैचू आपका म्यूजियम में ले गया है। अब हम लोग चलें क्लासरूम देखने के लिए। ये सब देखिए स्टोन पिलर, पत्थर का पिलर होता था और सब ढका हुआ था, कवर्ड था, आर्च सिस्टम इसका छत होता था और दोनों तरफ बुद्धा स्टैचू होता था, भगवान बुद्ध का प्रतिमा। आगे द्वारपाल होते थे, द्वार पंडित। किसी भी बिल्डिंग में जाने के पहले, किसी भी मोनास्ट्री में जाने के पहले आगे द्वारपाल द्वार पंडित होते थे। एक बिल्डिंग से जो बत्तीस छात्र निकलते थे मेडिटेशन के लिए, तो आने के समय परिक्रमा करते हुए एक मंत्र पढ़ते थे, बुद्धम शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि, संघम शरणं गच्छामि। इस तरह से बोलते हुए अपने मोनास्ट्री क्लासरूम की ओर आते थे।
अच्छा।
जी हम लोग एक बिल्डिंग में आए हुए हैं, ऐसा एक सौ आठ बिल्डिंग था, दस हजार छात्रों, जी हाँ, दस हजार छात्रों का व्यवस्था था।
अच्छा, इतना बड़ा दिखाइए।
वन बिल्डिंग में थर्टी टू रूम मिला है, बत्तीस कमरे, और lecture stage, lecture hall, classroom, classroom के बीच में ड्रिंकिंग वाटर का व्यवस्था मिला है, पानी पीने का।
हाँ।
एक सौ आठ कुआं होता था, सभी क्लासरूम के बीच में एक कुआं था।
अच्छा।
तीन राजा ने बनाए थे, कुमार गुप्त नीचे बनाए, कट करके दिखा दिया गया है, बीच में हर्षवर्धन बनाए, इसके ऊपर पाला बनाए, इसके ऊपर भी रूम बना हुआ है, हाँ रूम बना हुआ है, और क्लासरूम, क्लासरूम के बीच में कुआं मिला है।
ये क्लासरूम दिखाइए।
तो तीन बार में आपका हॉस्टल और तीन बार में मंदिर बना था। और स्टूडेंट का रूम कैसा होता था?
हॉस्टल।
जी हाँ, हॉस्टल रूम
अरे वाह!
देखिए, हाँ, वन स्टूडेंट का वन रूम इतना बड़ा होता था, एक विद्यार्थी का एक कमरा। और जब लाइट करता था तो घी का दीपक जलता था। सोलह सौ साल पहले इलेक्ट्रिसिटी नहीं था, विद्युत नहीं था। क्या किया था कि दोनों तरफ माइका स्टोन मार दिया था, अबरक जो सोलर का काम करता था, और इसके ऊपर कॉपर का पट्टी था तीन फीट तीन इंच पे, सनलाइट मून लाइट से रिफ्लेक्स होकर लाइट करवाता था। अमावस्या की रात एवं वर्षा के टाइम में घी का दीपक जलाता था। और एक चीज़ और, मोटा चौड़ा जो दीवार हम लोग देख रहे हैं छः फीट आठ फीट का, इसका इंजीनियर तीन कारण से बनाया था। नेचुरल एयर कंडीशन, ठंडा में ठंडा हवा नहीं, गर्म में गर्म हवा नहीं, अर्थक्वेक भूकंप का झटका कुछ नहीं बिगाड़ता था, और तीसरा इको सिस्टम लगा हुआ था। यदि स्टूडेंट बीमार हैं, क्लासरूम में नहीं पहुंचे तो उनका रूम तक आवाज आता था। इस तरह से इसका इंजीनियर कंस्ट्रक्शन को तैयार किया था, इसीलिए हम लोग मोटा चौड़ा दीवार यहाँ देख रहे हैं। सभी रूम सेपरेट होते थे, सभी के आगे दरवाज़ा लग गया, काठ का दरवाज़ा, लकड़ी का दरवाज़ा अंदर से लॉक होता था, बाहर से नहीं, जिसका नाम कुकुंगी था आ, आ, पाली लैंग्वेज में।
हम्म।
अभी हम लोग किली छिटकिली लोग बोलते हैं, तो उन लोग कुकुंगी बोलते थे।
हम्म।
तो ऐसा ही एक सौ आठ हॉल था, ग्यारह हॉल मिला है अभी।
तो यहाँ सिर्फ लड़के पढ़ते थे।
हाँ, सिर्फ बॉयज़ का एडमिशन था, गर्ल्स का नहीं। ये सब स्टोन पिलर, पत्थर का पिलर था और सब ढका हुआ था। तो ऐसा यहाँ ऐसा एक सौ आठ था, ग्यारह मिला, और उधर दो लाइन में चला, एक लाइन हॉस्टल एक लाइन मंदिर, सब हॉस्टल रूम है, वन स्टूडेंट का वन रूम, सेम सेम उसी जैसा सब रूम है आपके।
हॉस्टल सब कमरा।
और यहाँ पे एक पिक्चर भी बना था, जौनी मेरा नाम आपका, देवानंद एंड हेमा मालिनी, वो मेरे राजा देर से आई दूर से आई, वादा तो निभाया। यही जगह नालंदा में शूटिंग हुआ। एक आपका जो बता रहे थे स्तूप के पास, एक वहाँ, और एक आपका ये जगह पे हुआ था। यही Nalanda Vishwavidyalaya था। और नालंदा का मतलब क्या होता है?
कौन? हाँ।
नालम और दा दो शब्द है, यही दो शब्द के मेल से नालंदा बना है। नालम मीन्स कमल, जो ज्ञान का प्रतीक होता है, दा मीन्स देने वाला, जो पूरे विश्व को ज्ञान दान में दिया वही जगह को नालंदा कहते हैं। और इसी को इंग्लिश में Nalanda, Nalam plus Da, two words, Nalam lotus is the symbol of knowledge, Da to give, is give the knowledge Nalanda. वो लेक्चर स्टेज था, ये लेक्चर हॉल क्लासरूम, क्लासरूम के बीच में ड्रिंकिंग वाटर का व्यवस्था था, पानी पीने का।
हम्म, हम्म।
हर एक क्लासरूम के बीच में एक कुआं होता था।
अच्छा।
और यहाँ का कुआं भी देखेंगे अजीबोगरीब है ये।
हम्म। गोल नहीं है पूरा।
हाँ, अष्टांगी मार्ग, अष्टकोनी कुआं यहाँ पाया गया है।
हम्म, हम्म।
मैं भगवान बुद्ध ने अष्टांगी मार्ग अपनाए थे, इसीलिए आठ का जो है यहाँ में मतलब कि कंपलसरी रह गया है। यहाँ का कुआं भी आठ कोनों का मिला, यहाँ का मेडिटेशन भी आठ कोनों का मिला, यहाँ का सारे चीज़ आठ कोनों के मिले हैं, क्योंकि भगवान बुद्ध ने अष्टांगी मार्ग अपनाए थे। तो सभी क्लासरूम के बीच में एक कुआं होता था और लेक्चर स्टेज था जहाँ से गुरु लोग बोलते थे। हाँ, बाकी चारों तरफ रूम बना हुआ था, स्टूडेंट रूम, और एक क्लासरूम में बत्तीस छात्र बैठते थे, बस थर्टी टू स्टूडेंट्स का मतलब सीटिंग था।
हम्म। अच्छा।
और वन सब्जेक्ट के लिए नाइन्टी सिक्स स्टूडेंट होते थे।
ये यानी थर्टी टू।
हाँ, नाइन्टी सिक्स होता था मैंने एक सब्जेक्ट के लिए, थर्टी टू नीचे, थर्टी टू बीच में, थर्टी टू ऊपर, नाइन्टी सिक्स।
अच्छा, और ये जो बत्तीस कमरे का हॉस्टल हो,
हाँ, ये बत्तीस कमरे का हॉस्टल होता था, क्लासरूम बीच में कुआं, इसी में सारा व्यवस्था होता था मोंक लोगों का।
वो वहाँ चलते हैं जहाँ से गुरुजी पढ़ाते थे उसमें।
हाँ, वो गुरुजी वहाँ पर आते थे जो लेक्चर स्टेज था। एक चीज़ और, ये जो गड्ढा गड्ढा टाइप के देख रहे हैं, ये पहला राजा कुमारगुप्त बनाए, बीच में हर्षवर्धन बनाए, इसके ऊपर पाला बनाए, इसके ऊपर भी रूम बना हुआ है, क्लासरूम बीच में कुआं मिला है, सेम इसी जैसा। ये जो ये फर्स्ट फर्स्ट राजा में कुमार गुप्ता के टाइम में यहाँ मेडिसिन का क्लास हुआ, आयुर्वेद का, ह्वेनसांग का डायरी बता रहा है, इंडिकेट कर रहा है। लेकिन दूसरे राजा हर्षवर्धन आए तो इसे सामूहिक भोजन के उद्देश्य से बना दिए, तो किचन हॉल का चूल्हा मिला है। देखिए यहाँ से, हाँ यहाँ से सामने तक था, बीच में नया बंद किया है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने। काठ की लकड़ी डालता था, चूल्हा तुरंत हिट होता था। खाना दिन में एक ही बार बना, चावल दाल और घी।
हाँ।
हाँ, और रात में अमृत भोजन होते थे, दूध दही मक्खन घी, जो दो सौ गाँव का टैक्स आता था। हाँ, यहीं से जला हुआ चावल मिला और जगह से मिला जो आपका म्यूजियम में रखा गया है।
अच्छा, जला हुआ चावल मिला?
जाइएगा तो कल जी हाँ, जो म्यूजियम में अनाज का घड़ा देखिएगा, उसी में जला हुआ चावल मिला जो आपका म्यूजियम में रखा गया है। जो म्यूजियम अपोजिट साइड है, जहाँ से आप लोग आए थे उसी गेट के अपोजिट। ये हाँ, ये जो हम लोग, हाँ यही चूल्हा था आपका, यहाँ से सामने तक था, बीच में नया बंद किया है।
यही चूल्हा था।
काठ की लकड़ी डालता था, चूल्हा तुरंत हिट होता था। खाना दिन में एक ही बार बना, चावल दाल और घी। रात में अमृत भोजन होते थे, दूध दही मक्खन घी, जो दो सौ गाँव का टैक्स आता था।
ह्वेन सांग अपने डायरी में चर्चा किए हैं कि नालंदा का आम अमृत के बराबर होता था। नालंदा का आम अमृत के बराबर, तो रात रात में आम आम का भी यूज होता था आपका।
हाँ। हम्म।
और 200 गांव का दूध दही मक्खन घी जो आया वो रात में इस्तेमाल होता था, चूल्हा नहीं जलता था।
हम्म। और ये?
हाँ, ये ये भी एक लेक्चर स्टेज है दूसरा राजा का।
हम्म।
वो पहला राजा वाला मिला ना, ये दूसरा राजा, इसके ऊपर तीसरा राजा वाला है।
हम्म।
तीन बार में ये बना था आपका।
हम्म।
जी हाँ, जो कट करके दिखाया जा रहा है।
यहाँ से गुरु जी हाँ।
जी हाँ, तीनों लेवल आपका सभी जगह।
यहाँ
एक नीचे लेवल दिखा दिया गुप्ता डायनेस्टी वाला, बीच में हर्षा डायनेस्टी दिखा दिया, इसके ऊपर पाला डायनेस्टी दिखा दिया।
अच्छा।
लॉर्ड कनिंघम तीनों लेवल को कट करके दिखाया।
तो यहाँ पे आइए, जहाँ से पढ़ पढ़ाते थे, यहाँ से पढ़ाते थे।
जी हाँ, लेक्चर स्टेज ये था आपका, जहाँ से गुरु गु, गुरु जी बोलते थे और सारे क्लासरूम में स्टूडेंट बैठते थे। थर्टी टू स्टूडेंट का सीटिंग था और बोलते थे। और किन्हीं को मान लिया जाए कि क्लासरूम में आने में बीमार हैं या कोई कारणवश नहीं आ पाए तो उनके आवाज़ तक, उनके रूम तक आवाज़ जाता था।
इस तरह का बनाओ।
माने हाँ, इको सिस्टम इंजीनियर इसका कंस्ट्रक्शन को इस तरह से तैयार किया था कि उनके रूम रूम तक पहुंचता था।
हम्म। हम्म।
आज जो हम लोग कह रहे हैं सोशल डिस्टेंसिंग, उस समय भी पता चलता है कि सोशल डिस्टेंसिंग उस समय भी बनाया जा सकता था और लोग बनाए भी, हम लोग से विशेष बनाए।
हम्म। हाँ हाँ।
आज हम लोग उतना नहीं कर पाते हैं जितना पहले था।
तो हाँ।
ओल्ड is gold जो बोला गया है वो सही बात बोला गया है।
तो ये जगह है जहाँ से लेक्चरर व्याख्याता व्याख्यान देते थे Nalanda Vishwavidyalaya में। यही लेक्चर का स्टेज है, स्टेज है।
ले, लेक्चर स्टेज है, और उसके नीचे क्लासरूम है।
हाँ, और नीचे स्टूडेंट्स जो होते थे वो वो पढ़ते थे।
क्लासरूम जी हाँ, क्लासरूम के बीच में, हर एक क्लासरूम के बीच में बहानेबाजी नहीं करे, इसलिए हर एक क्लासरूम के बीच में कुआं होता था, ड्रिंकिंग वाटर का व्यवस्था था।
हाँ। हाँ।
और कुआं तो बताए ही, अष्टकोनी कुआं होता था।
और इसी जगह देखिए कमरा भी था
हाँ, चारों तरफ कमरे थे।
छात्रावास का।
हाँ, चारों तरफ। मान ले वन मोनास्ट्री में वन सब्जेक्ट ही होगा।
हम्म।
और मान लिया जाए कि मेडिसिन का है तो यहाँ मेडिसिन का रहेंगे।
हम्म।
मैं अब मैं फिलोसफी बोला तो फिलोसफी में जाऊंगा।
अच्छा, वो वो सब कमरा गड्ढा हो गया।
हाँ हाँ, ये सारे स्टूडेंट रूम है। गड्ढा वो दिखा रहा है गुप्त काल वाला, बीच में हर्षवर्धन वाला दिखा रहा है। देखिए इधर पहला राजा वाला रूम दिखा रहा है, उधर दूसरा राजा वाला दिखा रहा है कट करके, और इसके ऊपर तीसरा राजा, इस तरह से देखिए।
हम्म। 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 तो इसमें तो गड्ढा हो गया।
हाँ, वही गड्ढा क्या वो, वो कुमार गुप्त के टाइम के है और दूसरा राजा हर्षवर्धन के टाइम।
और नहीं। हम्म। ये हॉस्टल था उस समय का, जो विद्यार्थी यहाँ पढ़ते थे Nalanda Vishwavidyalaya में। यहाँ दिया रखने का था।
हाँ, घी का दीपक जलता था, जब लाइट कटा तो घी का दीपक जलता था।
हाँ। और यहाँ बेड होगा और यहाँ से सीधे निकल के लेक्चर हॉल में चल जाते थे।
हाँ
और देखिए कितना बाई कितना का कमरा, एक विद्यार्थी के लिए एक कमरा।
और यही था Nalanda Vishwavidyalaya का कमरा जिसमें स्टूडेंट्स रहते थे, पढ़ाई करते थे। प्रवीण जी हम लोग को बताए Nalanda Vishwavidyalaya के बारे में बहुत सारी जानकारियाँ दी, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपको। और अपना नंबर हो सके तो बता दीजिए कि कोई अगर आएंगे बाहर से तो आपसे बात करेंगे।
जी हाँ, Seven three zero one five zero two five three five.
हाँ, तो Guide.
हाँ, मेरा नाम प्रवीण कुमार हुआ और नालंदा में ही मैं टूरिस्ट Guide का काम करता हूँ, ऑथोराइज Guide हूँ आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की तरफ से।
हम्म, हम्म। चलिए, लिखा हुआ भी है government of Bihar, department of tourism.
जी हाँ।
तो आप आइए नालंदा, इनके साथ घूमिए, घुमाएंगे आपको और वाजिब पैसा लीजिएगा, ज़्यादा पैसा।
हाँ, नहीं, नहीं, ज़्यादा पैसा कहाँ है, यहाँ जो है फिक्स है उसके लिए।
हमारा नाम हम ले लेंगे, डिस्काउंट दे दीजिएगा।
हाँ हाँ, आपका नाम हो गया।
Ved Prakash.
हाँ, Ved Prakash आपका नाम है, मैं याद कर लिया हूँ।
हम्म, हम्म।
जब कोई आपका नाम बोल देंगे तो उसमें डिस्काउंट क्या, वो जो कहेंगे उन्हीं के अनुसार चला जाएगा।
तो बढ़िया है, शुक्रिया, घुमाए आप, बहुत बहुत धन्यवाद। आप नालंदा घूम लिए, इसी तरह और बाकी जगह भी हम आपको घुमाएंगे। बिहार में कहाँ कहाँ पर्यटन स्थल है, तो बने रहिए हमारे साथ और इसी तरह घूमते रहिए बिहार।